कहानी की शुरुआत में हम एक गरीब लड़की को देखते हैं, जिसका नाम सुकी होता है। वो एक छोटे बच्चे को अपने परिवार को देकर कहीं जाने के लिए निकल जाती है। ये वक्त है वर्ल्ड वार सेकेंड के पहले का, जहां जापान ने कोरिया पे कब्जा कर रखा है। दरअसल सुकी को एक अमीर जापानीज परिवार के एक अहम सदस्य की हैंडमेडियन यानी कि खास नौकरानी बनने की जॉब मिली थी। जैसे ही वो वहां पहुंचती है तो वहां की हेडमेड उसे पूरे घर में घुमाती है और उसे सब कुछ समझा देती है कि उसे यहाँ क्या क्या करना होगा। इसके बाद वो हेडमेड सुकी को इस घर के मालिक की बेटी हरिको के रूम के सामने वाले कमरे में रहने को बोलती है, ताकि अगर रात को हरिको को किसी चीज की जरूरत पड़े तो सुकी तुरंत उसके पास आ सके। तभी रात को उसे अचानक हैडिको के चिल्लाने की आवाज आती है, इसीलिए वो जल्दी से उसके पास पहुंचती है और उसे शांत कराती है। बातों बातों में हैडिको उसे बताती है कि सामने जो पेड़ खड़ा है उससे उसे बहुत डर लगता है, क्योंकि उसकी आंट ने उसी पेड़ से लटक के अपनी जान ले ली थी। हेडिको का डर खत्म करने के लिए सुकी वहीं उसके पास सो जाती है और उसे लोरी सुनाने लगती है। यहाँ सुकी के ख्यालों से हमें पता चलता है कि वो असल में एक चोर है जो अपनी माँ के दोस्त के साथ मिलकर न सिर्फ चोरियां करती है बल्कि अनाथ बच्चों का ख्याल भी रखती है ताकि उन्हें बेच के पैसे कमा सके। तभी उनका एक जान पहचान का आदमी जिसका नाम कौंट है वो वहाँ पहुँचता है और उन्हें बताता है कि उसके पास अमीर होने का एक बहुत आसान रास्ता है, जिसके बाद उन्हें ऐसी छोटी मोटी चोरियां नहीं करनी पड़ेगी। इसके बाद वो उन्हें हैडिको के बारे में बताता है जो अपने अंकल के साथ एक आलीशान घर में रहती है और हैडिको की प्रॉपर्टी की वजह से उसके अंकल ने उसे बचपन से ही उसी घर में कैद करके रखा है और तो और वो खुद उससे शादी करना भी चाहता है। इसके साथ ही उसके अंकल ने एक एडल्ट लाइब्रेरी भी बना रखी है जहां वो अनजान आदमियों के सामने हैडिको से एडल्ट बुक्स पढ़वाता है। इससे हमें ये समझ आता है कि हैडिको की अमीरी वाली जिंदगी उसके लिए जहन्नम से कम नहीं है। अब यहाँ से प्रेजेंट में हमें पता चलता है कि कॉन्ट का प्लान ये है कि सुकी वहाँ उस घर में हैडिको की नौकरानी यानी कि हैंडमेडियन बनकर जाएगी और कॉन्ट हैडिको का आर्ट टीचर बनकर जाएगा और उसे एक ऑफर देगा कि वो उसे अपने अंकल से छुड़ा कर ले जाएगा और उससे शादी कर लेगा। अब यहाँ वो सुकी को बताता है कि उस घर में उसका काम ये होगा कि उसे इस बात का ध्यान रखना है कि हैडिको कॉन्ट का ये ऑफर एक्सेप्ट करके उससे शादी कर ले। कॉन्ट की हैडिको से शादी होने के बाद उसकी सारी प्रॉपर्टी हैडिको अपने नाम कर लेगा और हैडिको को पागल करार देकर किसी पागल खाने में छोड़ देगा। इसके बाद हमें वापस से प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जहां सुबह हो चुकी थी और हैडिको सुकी को उसके पास आने के लिए बुलाती है।
जब वो हाजिर होती है तो सुकी उसे अपनी पुरानी मालकिन का रेफरेंस लेटर देती है, ये दिखाने के लिए कि वो पहले भी कहीं काम कर चुकी है। अब असलियत तो ये थी कि वो लेटर असल में उसे काउंट नहीं दिया था। लेटर पढ़कर हाइडी को उसे अपनी माँ की तस्वीर दिखाती है और वो दोनों आपस में बातें करने लगते हैं। बातों बातों में हाइडी को बताती है कि सबको लगता है कि वो अपनी माँ की तरह खूबसूरत नहीं है, लेकिन सुकी उसे बताती है कि वो बहुत खूबसूरत है और उसकी तारीफ करने लगती है। हाइडी को देखती है कि सुकी का एक पैर खाली है क्योंकि बाकी मेट्स ने उसे तंग करने के लिए उसका एक जूता छुपा दिया था। ये देखकर हाइडिको को उसके लिए बुरा लगता है और वो उसे अपने नए जूते दे देती है। इसके बाद हाइडिको अपने बुक रीडिंग के लिए लाइब्रेरी चली जाती है और पीछे से सुकी उसके रूम में उसकी चीजें देखने लगती है। थोड़ी देर बाद हाइडिको को ढूंढते हुए वो भी लाइब्रेरी चली जाती है, लेकिन हाइडिको का अंकल उसे अंदर नहीं आने देता क्योंकि वो वहाँ हाइडिको के साथ अकेले रहना पसंद करती है। नेक्स्ट सीन में हम सुकी को हाइडिको को सावर देते हुए देखते हैं, जहां वो दोनों एक दूसरे के बहुत ही करीब आ जाते हैं और इस अजीब सी फीलिंग को वो दोनों समझ नहीं पाते। अगले दिन कॉन्ट भी वहां पहुंच जाता है और पहुंचते ही अपना दाव खेलने लगता है, जिसके बाद वो सुकी को अपने कमरे में बुलाता है और उससे बातचीत करता है। सुकी उसे बताती है कि जितना मैं हाइडिको को जानने लगी हूँ उस हिसाब से उसे इम्प्रेस करना इतना आसान नहीं होगा। कॉन्ट उसे समझाता है कि उन्हें हर हाल में ये काम करना होगा, वरना सारा का सारा प्लान खराब हो जाएगा और वो सभी गरीब ही रह जाएंगे। वहाँ से जाते वक्त वो सुकी के हाथ हाइडिको के लिए एक लेटर और कुछ एयर रिंग गिफ्ट में देता है, जिन्हें पहनकर हाइडिको शाम को डिनर के लिए जाती है। वो इतनी खूबसूरत लग रही थी कि उसे देखकर कॉन्ट उसे देखता ही रह गया। जिसके बाद हम देखते हैं कि हाइडिको और सुकी फिर एक बार बहुत ही नजदीक आ जाते हैं और वापस आकर हाइडिको सुकी का एक अच्छा सा ड्रेसअप करती है और चेंज करते वक्त दोनों की नजदीकियां और बढ़ जाती है। फिर हम देखते हैं कि हाइडिको भी कॉन्ट से नजर नहीं हटा पा रही है, जो देखकर सुकी को बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि वो जानती थी कि कॉन्ट एक धोखेबाज है और हाइडिको से शादी करने के बाद वो उसके साथ क्या करेगा। इसके बाद हम देखते हैं कि कॉन्ट भी हाइडिको के करीब आने की कोशिश कर रहा है। अपना काम अच्छे से कर रही सुकी हाइडिको को अगले दिन वॉल्क पे ले जाती है और वो दोनों अपनी मदर्स की बातें करने लगती है। सुकी बताती है कि उसकी माँ उससे बहुत प्यार करती थी और जब से उसने उसे खोया है तब से वो बहुत अकेली हो गई है, जिस पर हाइडिको बताती है कि उसे तो उसकी माँ का प्यार नसीब ही नहीं हुआ क्योंकि वो उसे जन्म देते हुए ही मर गई थी। यहाँ पर दोनों के दोनों बहुत ही इमोशनल हो जाते हैं, लेकिन फिर सिचुएशन संभाल कर सुकी वहाँ से चली जाती है और कॉन्ट को वहाँ भेज देती है ताकि वो दोनों साथ में कुछ और वक्त गुजार सके। सब कुछ कॉन्ट और सुकी के प्लान के मुताबिक चल रहा था, लेकिन फिर भी सुकी कुछ खास खुश नजर नहीं आ रही थी। कॉन्ट को हाइडिको के करीब जाते हुए देखकर सुकी के तन बदन में आग लग जाती थी।
ज्यादा दुख तो उसे तब होता है जब वो उन दोनों को जंगल में किस करते हुए देख लेती है। वो ये देखकर इतनी नाराज हो जाती है कि घर पहुंचकर वो उससे मिलने भी नहीं जाती। हालांकि हाइडी को यहाँ से बार बार बेल बजा के उसे बुला रही थी, लेकिन फिर सुकी आखिरकार उसके पास चली जाती है। फिर उन दोनों के बीच कुछ बातें होती है और हाइडी को उसे बताती है कि उसे शादी की रात होने वाली चीजों के बारे में कुछ नहीं पता। ये सुनकर सुकी उसे किस करना सिखाती है और फिर ऐसे ही किस करते करते वो दोनों बिना रुके एक दूसरे को मजे देने लग जाते हैं। वो हाइडिको से इतनी घुल मिल गई थी कि वो उसे कॉन्ट के साथ एक पल भी अकेला नहीं छोड़ती थी। ये देखकर कॉन्ट उसे अकेले में बात करने के लिए बुलाता है, जहां वो उसे यहाँ आने का असल मकसद याद दिलाता है और सुकी अपने दिल पर पत्थर रखकर वापस अपने काम पर लग जाती है। शाम को हाइडी को सुकी को बताती है कि कॉन्ट ने उसे प्रपोज कर दिया और वो चाहता है कि वो उससे शादी कर ले, लेकिन हाइडी को इस परेशानी में है कि वो उससे शादी करे या नहीं। लेकिन सुकी नहीं चाहती थी कि हाइडी को कॉन्ट से शादी करे, मगर फिर भी सुकी अपने काम के मुताबिक उससे कहती है कि तुम्हें कॉन्ट से शादी जरूर करनी चाहिए। ये सुनकर हाइडी को काफी गुस्से में आ जाती है और उसे कमरे से बाहर निकाल देती है। फिर अगले दिन हाइडिको के अंकल किसी काम से कहीं चले जाते हैं और जाते वक्त वो हाइडिको से कहते हैं कि ये उसकी आजादी की आखिरी हफ्ता है, जैसे ही वो वापस आएंगे वो उसे शादी कर लेंगे और अगर उतनी देर में हाइडिको ने कोई चालाकी करने की कोशिश की तो वो उसे बेसमेंट में बंद कर देंगे। फिर रात को मौका देखते ही सुकी हाइडिको को भगा के कॉन्ट के पास ले जाती है, लेकिन दोनों ही इस काम से खुश नजर नहीं आ रहे थे, लेकिन फिर भी उन्हें प्लान के मुताबिक चलना था। और उसके बाद कॉन्ट और हाइडिको वहीं शादी कर लेते हैं, जहां कॉन्ट हाइडिको को एक वेडिंग रिंग की जगह एक छोटी सी बोतल देता है। इसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ हाइडिको और कॉन्ट अपनी शादी की रात मना रहे होते हैं, लेकिन वहीं सुकी के लिए एक पल भी गुजारना मुश्किल हो रहा था। इसके बाद कुछ ही दिनों में कॉन्ट हाइडिको के प्रॉपर्टी की सारी जानकारी निकाल लेता है। इसके बाद वो और सुकी पागल खाने से कुछ डॉक्टर्स को बुलाते हैं और हाइडिको को पागल साबित करके उसे हॉस्पिटल ले जाते हैं। लेकिन यहाँ पर कहानी में एक मजेदार ट्विस्ट आता है। डॉक्टर हाइडिको की जगह सुकी को हाइडिको के नाम से अपने साथ ले जाते हैं, लेकिन ये यहाँ पे क्यों हुआ ये बताने के लिए हमें कहानी में पीछे चलना होगा। अब हमें हाइडिको का बचपन दिखाया जाता है, जहाँ उसके अंकल उसे बचपन से ही टॉर्चर किया करते थे, लेकिन उसकी आंट अकेले में उसे प्यार देकर संभाल लिया करती थी और हाइडिको के अंकल बिल्कुल उसी की तरह उसकी आंटी से भी अनजान आदमियों के आगे एडल्ट रीडिंग करवाया करते थे और हाइडिको के बचपन से ही उन्होंने उसे इस काम के लिए तैयार करना शुरू कर दिया था। उसके अंकल सिर्फ उसी पर नहीं बल्कि उसकी आंट पे भी बहुत जुल्म किया करते थे और उसे अपनी आंट का ये हाल देखकर बहुत बुरा लगता था, लेकिन वो कर भी क्या सकती थी। फिर एक दिन उसकी आंट ने हिम्मत हार ली और एक पेड़ से लटक के अपनी जान दे दी और फिर हाइडिको को उसकी आंट की जगह लेनी पड़ी।
फिर ऐसे ही बहुत साल बीत गए और फिर एक दिन रीडिंग करते हुए उसकी नज़र उन आदमियों में से कौंट पर पड़ी। यहाँ हम देखते हैं कि जो बुक्स वो पढ़ रही थी वो बहुत ही बेकार थी, लेकिन उसके अंकल उससे फिर भी वो बुक्स पढ़वाते थे। और यही नहीं बल्कि जब रीडिंग खत्म हो जाती थी तो वो उससे एक स्टैचू के साथ वो सब करने के लिए मजबूर किया करते थे और हैडिको भी किसी बेजान पुतली की तरह वो सब कर दिया करती थी। फिर एक दिन वो चुपके से अपने अंकल और कौंट की बातें सुनने लगती है, जहाँ कौंट उनसे कह रहे थे कि उन्हें हैडिको के साथ इतना बुरा सुलूक नहीं करना चाहिए, वरना वो एक बेजान पुतले में बदल जाएगी, जिसके वजह से जब उसके अंकल उससे शादी करेंगे तो फिर उनको उसके साथ बिल्कुल मजा नहीं आएगा। ये बातें सुनकर हैडिको के अंकल सोचने पर मजबूर हो जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि उसी रात कौंट हैडिको के कमरे में चला जाता है और उसे सब सच सच बता देता है कि वो वहाँ उससे शादी करने के लिए नहीं आया था, बल्कि उससे पागल करार देकर उसकी सारी प्रॉपर्टी हड़प लेना चाहता था। वो हैडिको को बताता है कि उसे अब समझ आ गया है कि ये सब काम नहीं करने वाला और हैडिको उसके प्यार में नहीं फंसने वाली, क्योंकि बचपन से उसके साथ हुए ऐसे सुलूक के बाद वो एकदम पत्थर दिल बन चुकी है। इसीलिए अब वो उसे एक ऑफर देता है कि वो उसे इस कैद से आजाद करेगा। लेकिन हैडिको के मन में उसके अंकल का खौफ इतना ज्यादा था कि उसे यहाँ से भागने से ज्यादा मरना मंजूर होता है, क्योंकि अगर उसके अंकल ने उसे किसी तरह ढूंढ लिया तो वो उसे बेसमेंट में कैद कर देगा और बेसमेंट से हैडिको को इतना डर क्यों लगता था वो हमें आगे पता चलेगा। वैसे दोस्तों, अगर आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पर नए आ रहे हो तो इस वीडियो को लाइक करने के बाद मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। कौंट उसे यकीन दिलाता है कि उसके होते हुए उसके अंकल उसके साथ कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि उसका प्लान इतना परफेक्ट है कि हैडिको के अंकल तो क्या उनकी रूह भी उन्हें ढूंढ नहीं पाएगी। और वो उसे एक छोटी बोतल दिखाता है और कहता है कि अगर मेरा प्लान काम नहीं किया तो ये छोटा सा जहर तुम्हारी मौत आसान कर देगा। फिर ये दोनों प्लान बनाते हैं कि हैडिको की अभी वाली नौकरानी को निकाल के कोई ऐसी नौकरानी को लाया जाए जिसके पीछे रोने वाला कोई ना हो। ये दोनों ऐसा इसलिए कर रहे थे ताकि फिर हैडिको उस नौकरानी की आइडेंटिटी लेकर जीना शुरू कर दे और वो दोनों उस नौकरानी को पागल खाने में बंद कर दे। इसीलिए कहानी की शुरुआत में कौंट इस काम के लिए सुकी को चुनता है, क्योंकि उसके पीछे रोने वाला कोई नहीं था, वो एक अनाथ बच्ची थी। और यहीं पर हमें पता चलता है कि असल प्लान तो हैडिको और कौंट खेल रहे थे। ये दोनों तो बहाने बहाने से मिलते थे ताकि सुकी को दिखा सके और उसे आसानी से बेवकूफ बना सके, और वो बेवकूफ बन भी रही थी। सुकी अपनी पूरी मेहनत से हैडिको को बेवकूफ बना रही थी, लेकिन उसे क्या पता था कि असल में बेवकूफ तो वो खुद बन रही थी। कौंट और हैडिको हर एक चीज और हर एक बात बस दिखावे के लिए कर रहे थे ताकि वो सुकी को अपने जाल में फंसा सके। लेकिन हैडिको और सुकी में एक चीज जरूर कॉमन थी और वो थी एक दूसरे के लिए फिक्र और प्यार। जैसे सुकी को हैडिको के साथ धोखा करना पसंद नहीं आ रहा था, वैसे ही हैडिको को भी सुकी के साथ धोखा करके बहुत बुरा लग रहा था।
और जब फिर एक रात उन दोनों की लड़ाई हुई तो हाइडी को अपनी आंट की तरह ही उस पेड़ से लटक कर अपनी जान देने वाली थी, लेकिन तभी सुकी वहां पहुंचकर उससे बचाने की कोशिश करती है। और यहाँ हमें पता चलता है कि कहानी के इस ट्विस्ट में एक और ट्विस्ट है। यहाँ हाइडी को सुकी को सब सच बता देती है कि कैसे वो और कौन उससे धोखा दे रहे थे। ये सुनकर सुकी एक मिनट के लिए हाइडिको को छोड़ देती है, क्योंकि उसे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। लेकिन फिर वो उसकी जान बचा लेती है। यहाँ वो दोनों ये प्लान बनाते हैं कि वो दोनों मिलकर कॉन्ट को धोखा देंगे। फिर सुकी एक लेटर की मदद से अपने दोस्तों को बता देती है कि वो सब अब कॉन्ट के लिए काम नहीं करेंगे और वो उन्हें अपना नया प्लान बता देती है, जिसमें सुकी और हाइडी को दोनों मिलकर काम करेंगे। इसके बाद हाइडी को सुकी को लाइब्रेरी में ले जाती है और उसे दिखाती है कि उसके अंकल उसे क्या क्या पढ़वाते हैं, जिसे देखकर सुकी तो गुस्से में पागल हो जाती है और फिर वो दोनों लाइब्रेरी का बुरा हाल करते हुए वहां से भाग जाते हैं। इसके बाद वो दोनों वैसे ही करते हैं जैसा काउंट ने प्लान किया था और उससे बिल्कुल भी शक होने नहीं देते। और यहाँ हम देखते हैं कि काउंट और हाइडिको ने तो शादी के रात भी साथ में नहीं गुजारे थे। और फिर फाइनली वो सीन आता है जहाँ वो दोनों सुकी को हॉस्पिटल में छोड़कर खुद डिनर करने के लिए चले जाते हैं। यह काउंट हाइडिको को बताता है कि कुछ ही दिनों में उसे सुकी की आइडेंटिटी मिल जाएगी और वो दोनों यहाँ से कहीं दूर चले जाएंगे। लेकिन हाइडिको को अगर किसी चीज की परेशानी थी तो वो सिर्फ सुकी थी। जिसके बाद काउंट उसे बताता है कि उसने हॉस्पिटल वालों को सुकी को मार डालने का ऑर्डर दिया था और कुछ ही देर में खबर भी आ जाएगी। यहाँ हम हॉस्पिटल का सीन देखते हैं जहाँ सुकी को पहले से ही पता था कि क्या होने वाला है, जिसकी वजह से वो उस हॉस्पिटल से आराम से फरार हो जाती है। और यहाँ हम हाइडिको और काउंट को देखते हैं जहाँ हाइडिको उसे एक ड्रिंक पिलाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन काउंट वो ड्रिंक पी ही नहीं रहा था क्योंकि उसे तो बस हाइडिको के सामने मजे करने थे। इसीलिए हाइडिको उसे किस करके वो ड्रिंक पिला देती है और काउंट जैसे उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है वो वहीं बेहोश हो जाता है क्योंकि उस ड्रिंक में बेहोशी की दवा मिली थी। हाइडिको वहां से सारे पैसे निकाल लेती है और सुकी के पास चली जाती है। फिर जब सुबह काउंट को होश आता है तो वो हाइडिको के अंकल के आदमियों को देखता है जो कि उसे सीधे उसके अंकल के पास ले जाते हैं। और यहाँ दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हाइडिको काउंट की आइडेंटिटी लेकर सुकी और उसके दोस्तों के साथ यहाँ से कहीं दूर जा रही है। अब हम हाइडिको के अंकल की वही बेसमेंट को देखते हैं जिसके बारे में हाइडिको काउंट और सुकी को कहानी के बीच में बताती थी। हम देखते हैं कि हाइडिको के अंकल ने काउंट का बुरा हाल कर दिया है। यहाँ पर उनके पास बहुत सारे जहरीले जानवर, खतरनाक हथियार रखे हुए थे और लग तो ऐसा रहा था कि काउंट का यहाँ से निकलना नामुमकिन है। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।
दोस्तों, अंकल ने काउंट को क्या ज़िंदा छोड़ा? आपको क्या लगता है? हमें comment करके ज़रूर बताना। वैसे हेडिको और सुकी एक दूसरे के साथ अब बहुत खुश रहेंगे, क्योंकि वो दोनों अब काउंट और अंकल के चंगुल से निकलकर बाहर भाग चुके थे। तो इसी के साथ हमारी आज की कहानी यहीं पर खत्म होती है। वैसे दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी हमें comment करके ज़रूर बताना। और अगर आप एक ऐसे इंटरेस्टिंग से स्टोरी को सुनना चाहते हो तो वॉच नेक्स्ट पर क्लिक करके उसे ज़रूर से सुन लेना। सो वेल गाइस, आज के वीडियो में इतना ही।